हेलो दोस्तों, हम लास्ट लेक्चर में बात कर रहे थे भाग फोर की। किसकी बात कर रहे थे? हम बात हम बात कर रहे थे भाग फोर की। और भाग फोर में हमारा क्या था? dpsp। dpsp मतलब राज्य के नीति निर्देशक तत्व, इसको हम इंग्लिश में कहते हैं directive principle of state policy. तो dpsp में हम बात कर चुके थे कि इसमें अनुच्छेद कितने होते हैं। तो इसमें अनुच्छेदों की संख्या होती है 36 से लेकर इक्यावन तक। जो भी बातें होती है वो किसके अंतर्गत होती है? dpsp के अंतर्गत होती है। और इसके हमने लास्ट लेक्चर में हमने बात कर ली थी 36 से 42 तक हम बात कर चुके थे, यानी 36 से 42 तक अनुच्छेद में जो भी बातें कही गई थी हमने सारे ही बहुत विस्तार से अच्छे ढंग से तैयार कर ली थी। और आज के लेक्चर में हम बात करेंगे 43 से लेकर इक्यावन तक जो भी बातें हैं हम उनको स्पष्ट करेंगे। तो बात करते हैं, हम स्टार्ट करेंगे हम 43 से। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और article 43 से हम अपनी बात को शुरू करते हैं। तो दोस्तों article 43 की बात करते हैं, article 43। तो article 43 कहता है कि निर्वाह योग्य मजदूरी दी जाए। अरे कोई भी व्यक्ति है जो किसी कोई भी ऑर्गेनाइज या अनऑर्गेनाइज सेक्टर में काम करता है, उसको उस कार्य के लिए क्या दी जाए? मजदूरी दी जाए। इतनी मजदूरी दी जाए कि वह अपना घर का खर्चा अर्चा निकाल ले और उसमें कुछ मदद कर सके, यानी निर्वाह योग्य वो अपना जीवन यापन कर सके, उसको इतनी मजदूरी मिलनी चाहिए। ये कौन कहता है? dpsp कहती है। किस article के अंतर्गत? article 43 के अंदर कहती है कि किसी भी व्यक्ति को निर्वाह योग्य मजदूरी दे, दे, दी जानी चाहिए। क्या कहता है article 43? कहता है निर्वाह योग्य मजदूरी दी जाए। अब वो चाहे वो कोई भी सेक्टर में कार्य करे, चाहे वो ऑर्गेनाइज सेक्टर हो, चाहे वो अनऑर्गेनाइज सेक्टर हो, किसी भी सेक्टर में काम करता हो, उसको क्या मिलनी चाहिए? उसको इतनी मजदूरी मिलनी चाहिए कि वह अपना जीवन यापन आसानी से कर सके। ठीक, अब article 44 की बात कर लेते हैं। तो इसमें चर्चा की गई समान सिविल संहिता। किसकी चर्चा की गई है? इसमें बात की गई है समान सिविल संहिता। ठीक, तो इसमें क्या है, समान सिविल संहिता क्या होती है? तो समान सिविल संहिता के अंतर्गत आता है, यानी जब ऐसा है, सरकार क्या कहती है, इसके अंतर्गत सरकार कहती है कि आप शादी और शादी करने के और, और तलाक की जो शर्तें होंगी वह क्या होंगी, समान होंगी, पर उसकी रीति रिवाज चाहे कोई से हो। क्योंकि आप लोग जानते हैं हमारे धर्म में, हमारे देश में कई सारे धर्म हैं और हर धर्म की शादी की, शादी की जो रीतियाँ होती हैं वह अलग-अलग होती हैं। तो सरकार ने क्या किया, सरकार ने सवाल समान सिविल संहिता बनाई, जिसके अंतर्गत उन्होंने लिखा कि हमारे देश में किसी भी धर्म के लोगों को शादी और जो निका तलाक है उसकी जो जो शर्तें होंगी वह समान होंगी और रीतियां आप लोग अपने हिसाब से जो भी करते हैं वह करते रहें। तो इसके अंतर्गत यही बातें की गई हैं। क्या कहेंगे ये एक बार फिर से देख लेते हैं। इसमें कहा गया है कि विवाह और तलाक की जो शर्तें होंगी वह सभी के लिए समान होंगी, लेकिन रीतियां आप लोग जो भी आप लोग मना करते हैं वही रहेंगी। ठीक, तो ये था article 44। तो अब article 45 की बात कर लेते हैं। तो article 45 में लिख रखा है कि छः वर्ष से, छः वर्ष से कम आयु के बच्चों को, छः वर्ष से कम आयु के बच्चों को क्या दिए, निःशुल्क स्वास्थ्य चिकित्सा की वस्तु उपलब्ध की जाए, यानी स्वास्थ्य उपलब्ध किया जाए, यानी छः वर्ष से कम आयु के बच्चों को निःशुल्क स्वास्थ्य उपलब्ध किया जाए। और एक और बात की गई, इसमें कहा गया छः से लेकर चौदह वर्ष तक के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा भी प्रदान किए जाए। क्या क्या कह रखा है article 46, सॉरी article 45 में कह रखा है कि छः वर्ष से कम आयु के बच्चों को निःशुल्क स्वास्थ्य सेवाएं उपलब्ध की जाए और छः से चौदह वर्ष तक के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा उपलब्ध की जाए। यह हमारी बात किसके अंतर्गत की गई? यह बात की गई है article 45 के अंतर्गत। लेकिन अब ये जो छः वर्ष, छः से चौदह वर्ष तक की जो निःशुल्क शिक्षा का प्रावधान है, इसको छियासीवां संविधान संशोधन सन दो हज़ार दो, छियासीवां संविधान संशोधन, छियासीवां संविधान संशोधन सन 2002 के सन 2002 के तहत इसको, यानी जो शिक्षा का अधिकार है उसको एक मौलिक अधिकार बना दिया गया है और इसको 21 के काम में जोड़ दिया गया है। यानी संविधान छियासीवां संविधान संशोधन सन 2002 के तहत अनुच्छेद इक्कीस का का बनाएगा, जिसके तहत शिक्षा के अधिकार को, अर्थात 6 से 14 वर्ष के आयु के बच्चों को जो निःशुल्क शिक्षा देनी थी वह क्या है, एक dpsp में ना होकर वह क्या हो गया है, एक मौलिक अधिकार बन गया है कि अब उसको आपको देना ही चाहिए पड़ेगा। इसलिए आप लोग देखते होंगे कि हमारे यहाँ सरकारी स्कूल है जिसके अंतर्गत हमें प्राइमरी यानी आठ क्लास तक के बच्चों को फ्री यानी निःशुल्क शिक्षा दी जाती है। यह किसके अंतर्गत है, 21 के का। जबकि जब संविधान तैयार हुआ था तब क्या था, तब article 45 के अंतर्गत था, अर्थात dpsp के अंतर्गत था। लेकिन छियासीवां संविधान संशोधन सन 2002 के तहत एक article बनाया गया 21 का का, उसमें कहा गया कि 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा दी जाएगी। ठीक है, तो आप I hope आप लोगों का article 45 अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब देखते हैं article 46, तो इसको भी देख लेते हैं। चलिए दोस्तों अब बात करते हैं article 46 की। तो article 46 में कह रखा है, क्या कह रखा है article 46 में कह रखा है कि एससी, एसटी और ओबीसी को विशेष आरक्षण, क्या विशेष आरक्षण दिया जाए। यानी जो भी मतलब एससी वर्ग में आते हैं, एस एसटी वर्ग में आते हैं और ओबीसी वर्ग में आते हैं, उनको क्या विशेष आरक्षण दिया जाए। ऐसा क्यों किया गया, सरकार ने ऐसा क्यों रखा गया? क्योंकि आप लोग जानते हैं हमारे प्राचीन काल से ही इन लोगों, इन वर्गों को मतलब सामान्यतः नीचे दर्जे का समझा जाता है। तो इसी के तहत सरकार की यह मंशा है कि सरकार ये चाहती है कि ऐसे लोग मतलब ऐसी मतलब कहीं कहीं ऐसा होता है कि इन लोगों को मतलब नीचे समझा जाता है। तो ऐसी स्थिति में सरकार चाहती है कि इन लोगों को भी समान अधिकार मिले, इसलिए इन्होंने 46 में कह रखा है कि एस सी, एस टी और ओबीसी को विशेष आरक्षण दिया जाए। इसी के तहत आप लोग देखते होंगे कि कई जगह मतलब कहीं सरकारी नौकरियों में या कहीं भी आप लोग इससे परिचित होंगे कि एस सी, एस टी और ओबीसी को आरक्षण दिया जाता है। अब बात करते हैं article 47। तो article 47 कहता है कि सरकार पोषण युक्त आहार उपलब्ध कराएगी एवं नशीली दवाओं एवं शराब पर प्रतिबंध लगाएगी। क्या कहता है article 47 कहता है कि सरकार पोषा पोषा युक्त पोषण युक्त आहार उपलब्ध कराएगी एवं नशीली दवाओं नशीली दवाओं और शराब पर प्रतिबंध लगाएगी, शराब पर प्रतिबंध लगाएगी लगाएगी। ठीक, तो article 47 के तहत कहा जाता है, सरकार कहती है, मतलब संविधान कहता है कि सरकार पोषण युक्त आहार उपलब्ध कराएगी, यानी सभी लोगों को पोषण आहार युक्त यानी पोषण से युक्त आहार प्राप्त हो, यह सरकार की जिम्मेदारी होगी। और नशीली दवाओं और शराब पर प्रतिबंध लगाएगी, यानी यदि मतलब सरकार को नशीली दवाओं और शराब पर प्रतिबंध लगाना होगा। ये क्या कहता है article 47 कहता है। और ये बात हम बता चुके हैं कि चूंकि यह एक क्या है article thirty article 37 के तहत इसे न्यायालय द्वारा परिवर्तित नहीं किया जा सकता, तो इसको यह जरूरी नहीं है कि सरकार इस काम को करेगी, ठीक, और ना कोई इसको दबावपूर्ण कराया जा सकता है। इसको हम पहले ही समझा चुके हैं। अब article 48 की बात करते हैं। तो article 48 के तहत पर्यावरण, वन एवं वन्य जीव की रक्षा रक्षा सरकार का कर्तव्य होगा। तो article 48 कहता है कि पर्यावरण, वन एवं वन्य जीव जीव का की रक्षा सरकार का कर्तव्य, रक्षा करना सरकार का कर्तव्य होगा, का कर्तव्य होगा। ठीक, तो इसी के तहत क्या, इसी article 48 के तहत हमारे यहाँ वन्यजीव अभ्यारण्य और नेशनल पार्क ये सारी चीज़ें बनी होती हैं। तो ये किस article के तहत बनी होती है? 48 के तहत बनी होती हैं। क्या है? पर्यावरण, वन एवं वन्यजीव की रक्षा करना सरकार का कर्तव्य होगा। ठीक, अब 48, ठीक, अब और आगे बात करते हैं तो article 48, 49, 49, article 49 में कह रखा है कि राष्ट्रीय स्मारकों यानी प्राचीन राष्ट्रीय स्मारकों की रक्षा सरकार, रक्षा करना सरकार का कर्तव्य होगा। क्या कहे इसमें? प्राचीन राष्ट्रीय स्मारकों की रक्षा करना सरकार का कर्तव्य होगा। ए, क्या 49 में क्या क्या रखा है? प्राचीन राष्ट्रीय स्मारकों की रक्षा करना सरकार का कर्तव्य होगा। जैसे लाल किला, उसकी रक्षा यानी उसकी रक्षा कौन करता है? सरकार करती है, नहीं उसको मतलब उसकी देखरेख करने का कार्य सरकार का होता है। जैसे आगरा का वो ताजमहल हो गया, उसकी भी रक्षा, और, और कुतुब मीनार हो गई, तो उसकी इन जैसे राष्ट्रीय स्मारकों की सुरक्षा कौन करती है? 49, article 49 के तहत सरकार का यह कर्तव्य होगा कि वह राष्ट्रीय स्मारकों की सुरक्षा करे। अब article 50 की बात कर लेते हैं और 51 की बात कर लेते हैं। article 50 में कह रखा है कि कार कार्यपालिका को न्यायपालिका से अलग रखा है। क्या कर, किया गया है? कार्यपालिका को न्यायपालिका से अलग रखा है, न्यायपालिका से अलग रखा गया है, अलग रखा गया है। ठीक, तो इसमें article 50 में क्या कह रखा है? कार्यपालिका को न्यायपालिका से अलग रखा गया है। ओके, अब बात कर लेते हैं 51। article 51 में क्या रखा, article 50 में रखा है अंतरराष्ट्रीय शांति स्थापित करना, अंतरराष्ट्रीय शांति स्थापित करना करना। ठीक है, article 51 में क्या रखा है? अंतरराष्ट्रीय शांति स्थापित कर रखना। ठीक है, तो इसी के तहत भारत यूएनए का क्या बनाता? सदस्य बनाता। इसी के तहत भारत यूएनओ का सदस्य बनाता। ठीक, जब ठीक है, तो article 51 की भी हमने बात कर ली, अंतर्राष्ट्रीय शांति को स्थापित करना। तो यहाँ पर हमने dpsp के सभी आर्टिकल्स को पढ़ लिया है, जो कहाँ से आर्टिकल्स 36 टू 51 तक थे। अब इसमें एक और रह गया है जो 51 का का है, यानी article 51 का का। तो इसमें क्या है, फंडामेंटल ड्यूटीज है, यानी मूल, अ, मूल कर्तव्य, मौलिक कर्तव्य, वह किसके अंतर्गत है, article 51 के का के अंतर्गत, जिसको, जिसको हम भाग 4 का ए बी ए के नाम से नहीं, भाग 4 ए के नाम से भी जानते हैं। तो इसकी हम एक अलग सेपरेट वीडियो में चर्चा करेंगे, क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो इनको भी हम देखेंगे, लेकिन इसको अलग वीडियो में देखेंगे। है ये इसी में फंडा dpsp में, लेकिन इसको क्या है 51 का का में रखा गया है और इसको हम भाग 4 ए के नाम से भी जानते हैं। तो इसको हम अगले सेपरेट वीडियो में इसको केवल इसी इसी की चर्चा करेंगे, फिर अपने भाग 5 में अपन लोग पहुंच जाएंगे। तो चलिए मिलते हैं अपने अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, धन्यवाद।